Hello everyone, welcome back to our channel GDC tutor. जैसा कि आपको पता है डी फार्मेसी का जो फाइनल एग्जाम है वो आ चुका है, आने वाला है। चाहे आप अलग अलग बोर्ड की बात कर लें, चाहे वो यूपीबीटी बोर्ड हो, आरजीपीवी भोपाल बोर्ड हो, महाराष्ट्र बोर्ड हो, कर्नाटका बोर्ड हो, या ऑल इंडिया के जितने भी बोर्ड है ना, सबका पेपर आपका आने वाला है। जो फाइनल एग्जाम हो, चाहे वो आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो। तो हमारे इस चैनल पे डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के सभी सब्जेक्ट का कंप्लीट मॉडल पेपर का डिस्कशन हो रहा है। मतलब ऐसे कौन कौन से क्वेश्चन है जो कि आपके लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं, हर बार एग्जाम में फंसते ही फंसते हैं, उन सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं। क्वेश्चन को बताते हैं कि किस किस क्वेश्चन को आपको तैयार करके जाना है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, साथ ही साथ उन सभी क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन या आंसर या कह सकते हो नोट्स कैसे मिलेंगे, वीडियो एक्सप्लेनेशन कैसा मिलेगा, और साथ ही साथ मॉडल पेपर सारे सब्जेक्ट के कहाँ मिलेंगे, उन सभी चीज़ों की बात हम अपने इस वीडियो में करेंगे। तो पूरे वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना होने पाए। आज का हमारा डी फार्मेसी सेकेंड ईयर का मॉडल पेपर होने वाला है, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट Pharmacology का होने वाला है। जी हाँ, Pharmacology सब्जेक्ट सभी को पता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मार्क्स गेनिंग है और अच्छा सब्जेक्ट है। इस Pharmacology से किस प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे उसको देखेंगे। उससे पहले अगर बात कर लें भैया आपका जो एग्जाम है ना कब होगा, तो भैया यूपीबीटी का आपका जुलाई के आसपास होने वाला है। आरजीपीवी एमपी बोर्ड की बात कर लें तो ये भी 20 मई से प्रपोज है। कर्नाटका बोर्ड का जून में है, महाराष्ट्र का 3 मई से स्टार्ट है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं बिहार में तो यहाँ पे भी जून जुलाई, झारखंड में भी जून में होने वाला है। तो लगभग सभी बोर्ड का आसपास आप लास्ट मई से लेकर के आपका जुलाई तक में हो जाएगा। उसके बाद आपका एग्जिट एग्जाम भी होना है, है ना, तो उस हिसाब से आपका ये जुलाई से पहले पहले या जुलाई तक में खत्म हो जाएगा। अब अगर हम बात करते हैं कि फाइनल जो आपका एग्जाम होता है पेपर पैटर्न क्या होता है। अगर सेकंड ईयर की बात कर लें, सेकंड ईयर में टोटल छह सब्जेक्ट है। एक है कोलोजी, फिर कम्युनिटी फार्मेसी है, फिर बायोकेमिस्ट्री है, फिर आपका थेरेपेटिक्स है, हॉस्पिटल क्लिनिकल है, उसके बाद फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स है। अब यहाँ पे क्या होता है, थ्योरी की बात कर ले तो थ्योरी में आपका एक इंटरनल होता है, एक एक्सटर्नल होता है। इंटरनल के 20 मार्क्स, एक्सटर्नल मतलब जो आपका वही सेंटर जाता है जो आपका डिस्कशन करेंगे। 80 20 100 मार्क्स इसके हो जाते हैं थ्योरी के, और प्रैक्टिकल में भी 20 प्लस 80 यानी 20 आपका इंटरनल प्रैक्टिकल और 80 वाइवा होता है, तो आपका कह सकते हो 100 ये, तो 100 ये 100 ये मिला करके 200 मार्क्स हो जाते हैं। जिसमें जिसमें प्रैक्टिकल होगा उसमें 200 होगा, जिसमें प्रैक्टिकल नहीं होगा उसमें 100 होगा। ऐसे करके आपका ये आपका पेपर पैटर्न होता है। फिर अगर हम बात करते हैं क्या, फिर अगर पेपर पैटर्न के अलावा अगर हम बात करते हैं कि थ्योरी में पेपर पैटर्न कैसा होगा, तो सिंपली अगर आप बात करते हैं बाहर, बाहर आपका 80 मार्क्स का आएगा, जिसमें 30 मार्क्स का आपका लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, 30 मार्क्स का शॉर्ट आएगा और 20 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव या वन लाइनर आएगा। तो ये 80 हो गया, प्लस इंटरनली 30 35 40 या 20 जितना जिसका होगा उसका एवरेज 20 निकाल दिया जाएगा, तो 20 प्लस 80 टोटल यहाँ 100 मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है। इसी को देखते हुए हम यहाँ पे मॉडल पेपर बताएंगे कि क्या क्या आपको तैयार करके जाना है। चलिए अगर हम देख लेते हैं, टोटल आपका तीन घंटे का पेपर होता है फाइनल, 80 मार्क्स का टोटल ये पेपर होगा।
सभी क्वेश्चन कंपलसरी होते हैं। आपका हर एक क्वेश्चन को न्यू पेज में लिखना होता है, हेडिंग बना के लिखना होता है और पेन वगैरह का काम करना होता है, अच्छे से इलस्ट्रेट करना होता है। साथ ही साथ फिगर वगैरह भी अगर अच्छे से है, इंडिकेशन है तो फुल मार्क्स मिलते हैं, ये भी आपको पता है। मोबाइल पे, फोन पेजर, ये सब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस अलाउ नहीं होती। अब देखो पेपर पैटर्न की बात कर लेना तो आपको क्या है, ये आपका पीसीआई के अकॉर्डिंग है, लेकिन बहुत से बोर्ड में क्या होता है थोड़ा बहुत चेंज होगा, लेकिन ऑफिशियल जो पेपर पैटर्न यही है कि लॉन्ग आंसर रहेगा, सात दिया रहेगा जिसमें छह करना है, एक क्वेश्चन पाँच नंबर का तो छह पच्चीस तीस नंबर ये हो गया। शॉर्ट आंसर में ग्यारह दिया रहेगा, दस करना है, एक क्वेश्चन तीन नंबर का तो दस करोगे तो तीस नंबर यहाँ से मिलेगा। फिर ऑब्जेक्टिव या एमसीक्यू टाइप या वन लाइनर या फिल इन द ब्लैंक आपका बीस क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन एक नंबर तो बीस नंबर, तीस तीस साठ बीस अस्सी नंबर का ये पूरा आपका कह सकते हो पेपर होने वाला है फाइनल। अब अस्सी नंबर आपको चाहिए तो अस्सी नंबर कैसे मिलेगा? अस्सी नंबर के लिए सबसे पहले आपका सेक्शन ए में चलते हैं। सेक्शन ए में आपको पांच नंबर का एक क्वेश्चन छह करना है, सात दिया है, कितना दिया है? सात दिया है, वन टू थ्री फोर और आपका फाइव सिक्स और यहाँ नीचे सेवन है। क्या है? Describe the various route of drug administration. जी हाँ, ये रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन एक ऐसा टॉपिक है ना, लगभग पिछले पांच सालों में हर बार पूछा गया है। जितने बोर्ड की बात कर लें, हर बोर्ड में आपका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, अगर आप Pharmacology तैयार कर रहे हो, पढ़ रहे हो, तो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से तैयार कर जाना। कौन कौन से रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होते हैं, उसके टाइप्स क्या होते हैं, एग्जाम्पल्स वगैरह सारा एकदम लिख के ले जाओगे, एडवांटेज डिसएडवांटेज लिखोगे तो आपके पक्के हैं, यहाँ पे पांच नंबर मिल जाएगा। डेढ़ से दो पेज में आपको लिखना है। उसके बाद अगर बात करते हैं शॉर्ट नोट लिखिए ड्रग एब्जॉर्प्शन और फैक्टर अफेक्टिंग। जी हाँ, अब देखो एडीएमई, एडीएमई जो भी होगा पूरा प्रोसेस पढ़ के जाना है। ड्रग का एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एलिमिनेशन, सब कुछ, सब कुछ आपको कर करके जाना है, वहां से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये वाला टॉपिक ध्यान दीजिएगा। अभी हम syllabus की भी बात करेंगे, साथ ही साथ कुछ हमारे दो ड्रग जैसे तीन दिया है तो दो को आपको उनको डिस्क्राइब कीजिए क्या होते हैं, उनका एग्जाम्पल या क्लासिफिकेशन डिस्क्राइब कीजिए। जैसे कोलिनर्जिक ड्रग क्या होता है, लोकल एनेस्थेटिक एजेंट क्या होते हैं, एड्रेनर्जिक होते क्या है, इनका डेफिनेशन, इनके एग्जाम्पल, इनके टाइप्स, ये सारी चीजें आप कर लोगे तो आपका दोनों का, ये आपका पांच है तो ढाई ढाई नंबर मिल जाएगा दोनों में। जैसे आपका यहाँ पे तीन दिया है तो दो करो सिटोविल एग्जाम्पल के साथ। डायूरेटिक क्या होते हैं, जो आपके यूरिन को प्रमोट करते हैं, उसके क्लासिफिकेशन या आपके टाइप्स या एग्जाम्पल दे दो। हिमेटिनिक्स एजेंट क्या होते हैं या एंटी डिप्रेसेंट, इन तीनों में से दो तो जो आपको अच्छा आता है, दो करोगे ढाई ढाई नंबर मिल जाएगा। डेढ़ से दो पेज में कर दो, आराम से टू द पॉइंट लिखोगे, हेडिंग बना के लिखोगे ना तो बेहतरीन नंबर आएंगे और अच्छा मार्क्स गेनिंग भी होगा। उसके बाद आपका क्लासीफाई करो जनरल एनेस्थेटिया और आपका फार्माकोलॉजिकल एक्शन सीएनएस पे क्या होता है जनरल एनेस्थेटिया का, उसको यानी जनरल एनेस्थेसिया होता है क्या है, उसको क्लासिफिकेशन दे दो, डिफिनीशन दे दो, और आपका फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या होता है सीएनएस पे इसका एनेस्थेसिया का, उसको लिख दो। ये क्वेश्चन बन सकता है। फिर यहाँ तीन दिया है, तीन में से दो को आपको डिफाइन करना है एग्जाम्पल के साथ। जैसे एंटी मलेरियल होता क्या है, उसका डिफिनीशन, उसका डिफिनीशन के साथ साथ आप एग्जाम्पल टाइप्स दे दो। एंटी फंगल एजेंट क्या होता है उसको बता दो, एंटी ट्यूबरकुलर एजेंट क्या होता है उसको बता दो। तो भैया ये हो गया। सातवां क्वेश्चन आपका क्या है, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन को डिफाइन कीजिए और ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन में कौन कौन सा फैक्टर। देखो एक बार अब्जॉर्प्शन पूछा है, डिस्ट्रीब्यूशन पूछा है, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन पूछा है, अलग अलग जो ड्रग है उनका डिफिनीशन और टाइप्स पूछेगा। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे Pharmacology में और कोई बाहर से ज़्यादा नहीं आएगा। अगर हम syllabus की बात कर लेना तो ये जो सारे क्वेश्चन है देख सकते हो ना syllabus में आपके टोटल यहाँ पे अभी आगे बहुत चैप्टर है। जनरल Pharmacology के में क्या है, इंट्रोडक्शन है, स्कोप है, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। ड्रग एब्जॉर्प्शन, बायोअवेलेबिलिटी, उसके फैक्टर, फिर उसके बाद drug distribution, bio transformation, excretion, ये एडीएमई का पूरा चैप्टर वन है, इसको करके जाना है अच्छे से होके। फिर उसके बाद पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे जो ड्रग अफेक्ट करता है, जैसे cholinergic drug, anti cholinergic, adrenergic, anti adrenergic, neuromuscular, myasthenia gravis पे लोकल एनेस्थेटिक, एनएसएड, ये पूरा आपका किस पे, नर्व, पेरिफेरल नर्वस वाला। फिर उसके बाद आई पे एक्टिंग कौन से ड्रग उनका, जैसे मायोटिक्स, मिड्रेटिक्स और ग्लाउकोमा में, उसको याद करके जाना है। सीएनएस पे एक्ट करने वाले general anaesthetic, hypnotic, sedative, anti convulsant, anti anxiety, anti depressant, anti psychotic, ये सारी चीजें आपको करके जानी है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद कार्डियोवास्कुलर से भी आपका anti hypertensive, anti anginal, anti arrhythmic, ये पूरा syllabus है आपका। और देखो क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, जो भी आप क्वेश्चन देख रहे होगे इन्हीं syllabus में से ही है, ये तो आपका लॉन्ग वाला है, इन्हीं syllabus में। फिर आगे syllabus में आपका क्या है, इसी में कह सकते हो कि drug acting blood and blood forming agent, फिर आपका ब्रांकोडाइलेटर, एक्सपो एक्सपेक्टोरेंट, ये सब क्या होता है, एंटीटसिव वगैरह। फिर उसके बाद जीआईटी से रिलेटेड, किडनी से रिलेटेड, हार्मोन और हार्मोन एंटागोनिस्ट होते हैं उनसे रिलेटेड, ये पूरा आपको लगभग कह सकते हो दस चैप्टर है। दस चैप्टर है किसमें, कोलोजी में। और कंप्लीट syllabus का नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ देख लीजिएगा, और पूरा syllabus का भी लिंक मैं डाल दूंगा, तो वहाँ से देख सकते हो। तो ये तो आपका हो गया syllabus और ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन। अब चलो सेक्शन बी में चलते हैं। सेक्शन बी में हमने क्या देखा था, ग्यारह क्वेश्चन दिए रहेंगे, ग्यारह में से दस करना है, एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, तो टोटल तीस मार्क्स का ये होगा। तो भैया शॉर्ट नोट लिखिए हिस्ट्री ऑफ Pharmacology, चैप्टर वन से ही क्वेश्चन है। Pharmacology का हिस्ट्री लिख दो या Pharmacology का डिफिनीशन, Pharmacology के स्कोप लिख दो, ऐसे क्वेश्चन आएगा। एडवांटेज डिसएडवांटेज लिख दो, parenteral route of drug administration. जी हाँ, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से देखो यहाँ भी आ गया। अब स्पेशली पेरेंटल रूट भी पूछ सकता है, ओरल रूट भी पूछ सकता है, टॉपिकल रूट भी पूछ सकता है, तो ऐसे सारे रूट आपको याद करके ही जाने हैं। उसके बाद जो आपके मायोटिक्स और मिड्रेटिक, आई आई पे एक्टिंग पूरा चैप्टर ही है ना, उस पर माइड्रेटिक्स, मायोटिक्स, ग्लाउकोमा वाला, उसका एग्जाम्पल के साथ। उसके बाद हार्ट से रिलेटेड एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग और उसका एग्जाम्पल, सिंपल सा है, तीन नंबर का है, डेढ़ से डेढ़ पेज, एक से डेढ़ पेज में लिखोगे बहुत अच्छे से आ जाएगा। उसके बाद ओपॉइड एनाल्जेसिक के रिगार्डिंग शॉर्ट नोट लिखिए। फिर आपका जो वही बोला ना, एंटीटसिव, एक्सपेक्टोरेंट, ब्रांकोडाइलेटर, मायोलाइटिक, इससे रिगार्डिंग किन्हीं में तीन तीन का लिख दोगे, एक एक नंबर मिल जाएगा, तीन नंबर यहाँ से हो जाएगा। शॉर्ट नोट लिखिए सुटेबल एग्जाम्पल के साथ, ये एंटी एमेटिक्स और लैक्सेटिव के बारे में, है ना।
फिर उसके बाद किसी एक किसी एक का, है ना, एंटीएमेटिक या लैक्सेटिव में किसी एक का शॉर्ट नोट लिख दीजिए, एग्जांपल लिख दीजिए, क्लासिफिकेशन लिख दीजिए, ऐसे क्वेश्चन आएंगे। शॉर्ट नोट लिखिए बायोअवेलेबिलिटी से। अब ये देखो, ये जो भी है एंटीटसिव वगैरह, माइड्रेटिक्स वगैरह, ये सब कहाँ है? यही syllabus से ही तो है, और कहीं बाहर से है क्या? पूरा syllabus से ही तो है। तो syllabus, इस पूरे syllabus को कवर करना है, अच्छे से कवर करना है ना, तो वही नोट्स आपको अभी मैं बताऊंगा कैसे क्या करना है, ठीक है। अब चलो ये हो गया, है ना, शॉर्ट नोट लिखो बायोअवेलेबिलिटी पे। फिर उसके बाद क्या पूछ सकता है आपका, फार्माकोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल रोल किसी तरीका, इंसुलिन, विटामिन डी, प्रोजेस्टेरोन और कॉर्टिकोस्टेरॉइड, है ना, हार्मोन से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो तीन तो लिख दोगे तो तीन नंबर ये मिल जाएगा। जनरल मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और फैक्टर मॉडिफाइंग ड्रग एक्शन होता क्या है उसको बारे में बता दो। शॉर्ट नोट लिखिए किसी एक पे, जैसे आपका एंटी एंजाइनल या एंटी एमीबिक एजेंट है, कि नहीं एक में से जो आपको समझ में आता है उसको आप आपको लिख देना है, अच्छे से नंबर मिल जाएगा। तो ये पूरा syllabus ही आपका आने वाला है, इन्हीं syllabus में से ही पूरा क्वेश्चन आएगा और कहीं बाहर से आपका नहीं आने वाला है, ठीक है। अब चलो बीस, ये तो हो गया। अब बीस नंबर का क्या है, अब देखो यहाँ पे हम तो बीस नंबर यानी बीस क्वेश्चन रहेगा, एक एक रहेगा। अब बीस में से आपका क्या हो सकता है, दस आपके एमसीक्यू हो सकते हैं, दस वन लाइनर हो सकते हैं, या फिर आपका डिफिनीशन भी पूछ सकता है कि भैया एब्जॉर्प्शन क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। जैसे आपका एमसीक्यू यहाँ पे नोट डाउन कर लो, इन सभी एमसीक्यू के आंसर आपको नोट्स में मिल जाएंगे। वो नोट्स कहाँ मिलेगी मैं अभी बता दूंगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा। बीटा ब्लॉकर का फंक्शन क्या है, हार्ट रेट बढ़ाता है, घटाता है, या ब्लड वेसल को डायलेट करेगा या कॉन्स्ट्रिक्ट करेगा, सब आपके हार्ट से रिलेटेड जो भी ड्रग पढ़े होगे, बीटा ब्लॉकर वहां से पढ़े होगे तो वहां से कर लोगे। एंटी एपिलेप्टिक ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, सीटीजेड को ब्लॉक कर देगा या प्रोस्टाग्लैंडिन को इनहिबिट कर देगा, ग्लूटामेट का रिलीज इनहिबिट कर देगा, गाबा रिसेप्टर पे एक्ट करेगा, बताओ ये सारी चीजें हो गई। तो एमसीक्यू में भी आपका, चाहे आप कह सकते हो जितने भी टॉपिक है, चाहे वो आपका सीएनएस से रिलेटेड हो, चाहे आपका कह सकते हो आपका हार्ट से रिलेटेड हो, या आपका जितने भी आई वगैरह से रिलेटेड, सबका एमसीक्यू यहाँ पे मिल जाएगा। एपिनेफ्रिन लोकल एनेस्थेटिक में ऐड किया जाता है, क्यों ऐड किया जाता है। फिर आपका ऐसी ड्रग जो कि साइक्लोप्लेजिया कॉज करती है जब टॉपिकली आई में देते हैं, तो वो कौन सी ड्रग हो गई, ये आई फॉर्मुलेशन जब पढ़ोगे तो वहाँ पता चल जाएगा। तो हम क्वेश्चन एक तरीके से दिखा दे रहे हैं आपके, इसके सारे आंसर नोट्स में मिल जाएंगे, नोट्स में ही आपको देखना पड़ेगा। और अगर आपने देखा होगा तो इस प्रकार के मॉडल क्वेश्चन बन सकते हैं कि मोशन सिकनेस में कौन सी ड्रग ऑफ चॉइस है, डायरेक्टली एक्टिंग सिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट कौन सा है, उसके बाद फेंटा फेंटोलामिन कॉम्पिटिटिव एंटागोनिज्म है किसका, बीटा ब्लॉकर आपके ब्रोंकियल अस्थमा में कौन सा एक्शन दिखाते हैं, साथ ही साथ ड्रग अब्जॉर्प्शन में कौन सा फैक्टर अफेक्टिंग नहीं होता है, है ना। ये सारे आपके जो भी क्वेश्चन है ना, कौन सा आपका ड्रग एक्सक्रीशन का कह सकते हो रूट ऑफ नहीं है, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन आपके बनेंगे, एमसीक्यू के बन सकते हैं, यहाँ तो हमने एमसीक्यू ही डाला है, एमसीक्यू हो सकता है, वन लाइनर हो सकता है, और आपका इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, है ना।
इन सभी चीज़ का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जिससे आपको क्वेश्चन पता रहे या किस किस टॉपिक, मेनली टॉपिक को आपको करके जाना है। अगर टॉपिक अच्छे से करके जाओगे ना तो क्वेश्चन आपका हो जाएगा। अब देखो पूरे syllabus का कंप्लीट नोट्स चाहिए, कम समय में तैयारी करना है तो आपको यही GDC CLASSES APP, कहाँ जाना है, GDC CLASSES APP हमारा प्ले स्टोर पे ऐप है, या इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वहाँ पे D pharmacy first year second year का कंप्लीट पूरा सब्जेक्ट है, फर्स्ट ईयर के पांचों सब्जेक्ट, सेकंड ईयर के छह सब्जेक्ट का नोट्स मिल जाएगा। नोट्स की खासियत है कंप्लीट syllabus का है, हर एक सब्जेक्ट, हर एक चैप्टर, हर एक टॉपिक का नोट्स मिलेगा। सब्जेक्ट वाइज अरेंजमेंट है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के अकॉर्डिंग। अपडेटेड जो न्यू syllabus है, ई आर syllabus है, जिसमें आपका, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा वो syllabus आपका नोट्स है। परफेक्ट समराइज नोट्स है, स्टैंडर्ड बुक से निकाली गई है और सबसे बड़ी खासियत है ईजी टू अंडरस्टैंड है। तो यहाँ से देख सकते हो और यहाँ से अपने सारे डाउट को क्लियर कर सकते हो। अब देखो किसी को नोट्स चाहिए तो नोट्स के अलावा बहुत से बच्चे ये कहते हैं सर हमको क्या चाहिए, वीडियो लेक्चर चाहिए, ऐसे वीडियो लेक्चर जिसमें हम पूरा टॉपिक समझ पाए और पूरा सब्जेक्ट क्लियर कर पाए। तो उसका भी GDC CLASSES APP पे जाओगे तो डी फार्मेसी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का कंप्लीट आपका क्लासेस यानी वीडियो लेक्चर मिल जाएगा, एमसीक्यू मिल जाएगा, ई बुक्स ई नोट्स मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। तो इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसको विजिट कर लेना और आपके सारे डाउट या कम समय में अगर तैयारी करना चाहते हो तो कैसे आप कर सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ इसी चैनल पे आप जो देख रहे हो ये वीडियो ना, इस पे प्लेलिस्ट, ढेर सारी प्लेलिस्ट बनी है आपका अलग अलग सब्जेक्ट की, जैसे सेकंड ईयर का सब्जेक्ट है, एग्जिट एग्जाम से रिलेटेड प्लेलिस्ट है, आपके फार्मेसी से रिलेटेड डी फार्मेसी के मॉडल पेपर की प्लेलिस्ट है और आपका बी फार्म का है, मतलब सेकंड ईयर फर्स्ट ईयर से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट भी यहाँ पे मिल जाएगी। तो उसको विजिट करना, सारा आपका डाउट भी क्लियर हो जाएगा, सब कुछ आप क्लियर कर सकते हो और अपनी तैयारी कर सकते हो। एग्जिट एग्जाम की तैयारी करनी है तो उसके लिए भी बुक आपको मिल जाएगा GDC CLASSES APP से, वहाँ से देख सकते हो। और यहाँ पे प्लेलिस्ट और डी फार्मेसी एग्जिट एग्जाम की जितनी भी प्लेलिस्ट वगैरह है इसी चैनल पे देख सकते हो। सो, ये रहा आपका कह सकते हो कंप्लीट क्या pharmacology D pharmacy second year का हमने ऐसे क्वेश्चन दिखाए जो क्वेश्चन बराबर फंसते हैं। इन क्वेश्चन को अच्छे से तैयार करके जाना, देख करके जाना, इन क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है आपको। पैटर्न थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है लेकिन क्वेश्चन और टॉपिक लगभग सेम होंगे, ठीक है। और आपका ये नोट्स प्राप्त कर लेना और नोट्स वगैरह या वीडियो लेक्चर डिस्क्रिप्शन को भी विजिट कर लेना। उम्मीद होगी जानकारी अच्छी लगी होगी। अपने D pharmacy first year second year के सभी दोस्तों तक जरूर भेजें। प्लेलिस्ट का लिंक लगा दूंगा, उसको विजिट कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much, all the very best.